आज गृह मंत्री आप लोगों को यही बातें समझाते हुए नजर आए और उम्मीद यही कि समझ में भी आई होगी। लेकिन सुशील पंडित जी, अब मैं आपको लेकर आना चाहूंगी, क्योंकि बरसों से आप लोग कश्मीरी पंडितों के खुद के लिए आप लोग लड़ाई लड़ रहे हैं और आज गृह मंत्री की ओर से भरोसा दिया गया है कि घरों के साथ दो हज़ार बाईस में वहां पर कश्मीरी पंडितों को पूरी तरह से बसाने का प्लान तैयार किया गया है। लेकिन विपक्ष के जो सवाल हैं और जो जवाब आज दिया गया है उस पर आपकी टिप्पणी क्या है सुशील पंडित?
धन्यवाद चित्रा जी, आपने मुझे अवसर दिया अपनी बात कहने का। Kashmir में झगड़ा विकास का नहीं है, सड़कें, पुल, सुरंग और बिजली घर बनाने का नहीं है। वहां दिक्कत कलाशनिकोव से है, वहां दिक्कत हथगोलों से है। हम लोग जिहाद पर आंखें मीच कर विकास के नाम पर हवा में तलवारें भांजते रहें तो फिर कभी भी एक मुनासिब हल नहीं निकल पाएगा। आप इलेक्शन बहुत देख चुके होंगे Kashmir में, संबित जी मेरे आत्मीय हैं। दो हज़ार दो में बहुत बढ़िया असेंबली इलेक्शंस हुए, दो हज़ार चौदह में जो लोकसभा चुनाव में मोदी जी की सरकार आई, बहुत जबरदस्त वोट पड़े, औसतन वोट सत्तर प्रतिशत से ज्यादा था। घाटी और जम्मू का मिला लें तो सत्तर प्रतिशत से ज्यादा था, जम्मू में तो अस्सी पिचासी फीसद वोट पड़ा तब। विधानसभा चुनावों में वोट पड़े। दिक्कत वोटों की नहीं है, भाजपा के चार सौ से ज्यादा कार्यकर्ता अपने घरों में नहीं सो पाते हैं आज। जो मारे जाते हैं उनको स्थानीय कब्रिस्तान में दफन होने के लिए जगह नहीं मिलती है, उनका नमाज जनाजा पढ़ने के लिए कोई मौलवी नहीं मिलता है। ये वहां के स्थानीय मुसलमान का हाल कर दिया गया है जो भाजपा का कार्यकर्ता है। जो धरातल पर स्थिति है वो जिहाद है। आप वो लफ्ज मुंह पर नहीं लाना चाहते। वहां हमारे साथ जो हुई है वो नस्लकुशी हुई है। हम कोई बाढ़ पीड़ित नहीं है, भूकंप पीड़ित नहीं है, कोई महामारी से वहां से नहीं निकल करके आए कि आप हमारे लिए मकान बना दें, जमीन दे दें। हमारे पास मकान भी थे, जमीनें भी थी, अपने व्यवसाय कारोबार थे। हमको वहां से जां बहक होकर के आना पड़ा। वो स्थिति कब आएगी? आप जिहाद का जबड़ा कब उखाड़ेंगे? इस पर कोई बात करने को तैयार नहीं है। एक दूसरे के ऊपर केवल विकास, रोजगार, सड़कें, पुल, बिजली घर, यह वहां की समस्या नहीं है। वहां की समस्या है कि लोग घरों में घुसकर मार दिए जाते हैं निहत्थे।
बिल्कुल।
वहां की समस्या यह है कि सरपंच, मंत्री, एम एल ए, एम पी अपने चुनाव क्षेत्र में घूम नहीं सकते हैं।
आप वोट कराते रहिए, चुनाव कराते रहिए, लेकिन धरातल पर आप कब स्थितियां सुधारेंगे? हमको आपके भरोसे वहां से जाने की आवश्यकता नहीं है, हम खुद अपने भरोसे वहां जा सकें, ऐसी स्थिति कब पैदा करेंगे?
इसका जवाब संबित पात्रा देना चाहते हैं। देखिए, सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों के लिए सवाल है और ये दर्द है यकीनन डॉक्टर संबित पात्रा, सुशील पंडित का, क्योंकि जिहाद के बारे में कोई बात नहीं करता है और यकीनन आज की तारीख में भी जैसी स्थिति वहां पर बनी हुई है, तमाम नेताओं की हत्या कर दी गई, हालात सामान्य कब होंगे ये बार बार सवाल पूछे जा रहे हैं और विकास से कहीं आगे का ये मुद्दा है।
इस बात का कोई जवाब नहीं देना चाहता, इसके सवाल कोई खड़ा नहीं करना चाहता।
चित्रा जी
उनसे कहिए कट गया।
चित्रा जी सुशील जी भी मेरे आत्मीय हैं और उन्होंने भी मुझे कहा कि मैं उनका आत्मीय हूं, इसलिए बीस तीस सेकंड मुझे ऐसा दीजिए जो एक प्रवक्ता के नाते नहीं, मैं भी एक हिंदुस्तानी के नाते, सुशील जी के आत्मीय के नाते अपने दिल के परतों को खोल के उनके सामने रख सकूं। सुशील जी आप ठीक कह रहे हैं, पुलों की बात और ये जो हम अभी सड़कों की बात कर रहे हैं शायद ये अच्छी नहीं लग रही होगी, क्योंकि आप तो विक्टिम हैं, खुद आप सफर करके आए हैं और आपने ठीक कहा कोई पैंडेमिक या फ्लड के कारण नहीं, आप आप उस महामारी के शिकार हैं जिसका नाम जिहाद है।
बिल्कुल।
देखिए बहुत कुछ बोलने का मन मेरा भी करता है, मगर मेरी बाधाएं हैं, मेरी सीमाएं हैं, मैं बंधा हुआ हूं, मैं एक पॉलिटिशियन हूं, मुझे पॉलिटिकली करेक्ट भी होना पड़ता है। और सुशील जी अन्यथा कोई ना ले। सुशील जी मैं एक बात यहां सच कह रहा हूं, जिहाद क्यों है पता है? जिहाद हम लोगों की गड़बड़ी से है। हमने अपने दुश्मनी में दूसरों को इस देश में बुलाया है, अनादिकाल से बुलाया है। हम सेक्युलरिज्म के नाम पे अभी भी कोई जिहाद का नाम नहीं लेना चाहते हैं। कल दिल्ली में रिंकू शर्मा मारा गया, हम उस पर बात नहीं करना चाहते हैं। हम सब पॉलिटिकली करेक्ट होना चाहते हैं सुशील जी, उसमें आप भी हैं, मैं भी हूं, उसमें ये पूरी जमात हमारी हिंदू कौम है, हिंदू कौम दोषी है, कोई सरकार उसके लिए जिम्मेदार नहीं है। आप सोचिएगा, रात को सोते समय सोचिएगा कि हम सब थोड़े थोड़े उसके लिए जिम्मेदार हैं।